नमस्कार, स्वागत है आप सभी का साहित्य ज्योति में। आज हम लोग हरिकृष्ण प्रेमी जी द्वारा रचित रक्षाबंधन कविता के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। तो चलिए देरी ना करते हुए शुरू करते हैं। सर्वप्रथम हम इस पाठ में आए हुए कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्न को देखेंगे। आइए देखते हैं पहले प्रश्न को। क नंबर, राखी कौन बांधता है? इसमें देखिए चार विकल्प हैं। पहला है माँ, दूसरा है बेटी, तीसरा है बहन और चौथा है पत्नी। तो आप ये अच्छी तरह जानते हैं कि राखी जो है वो भाई बहन के बीच का त्यौहार है, इसलिए यहाँ पर इस कविता में भी जो है बहन राखी बांधती है। तो इसका सही उत्तर है तीसरा वाला, बहन। छह नंबर प्रश्न देखिए, भाई कहाँ जा रहा है? इसके भी चार विकल्प हैं। पहला विद्यालय, दूसरा मंदिर, तीसरा घर और चौथा समर में। समर में का मतलब होता है युद्ध में। तो प्रश्न है कि भाई कहाँ जा रहा है, और इस कविता को पढ़ने पर हमें पता चलता है कि भाई जो है वो समर के लिए जा रहा है, यानी कि युद्ध के लिए जा रहा है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है चौथा नंबर। ठीक है, भाई कहाँ जा रहा है? समर में, यानी कि युद्ध पर। ग नंबर प्रश्न को देखिए, मूल रूप से यह कविता का स्रोत है, यानी कि इस कविता में मूल रूप से कहाँ कौन सी संवेदना हमें दिखलाई पड़ती है। तो इसके चार विकल्प में पहला विकल्प विकल्प है भाई बहन प्रेम, प्रकृति प्रेम, वात्सल्य प्रेम या देश प्रेम एवं स्वतंत्रता। तो वास्तव में इस कहानी को पढ़ने पर हमें पता चलता है कि इसकी मूल संवेदना यानी कि केंद्रीय भाव जो है वो है देश प्रेम एवं स्वतंत्रता। भाई जो है वो समर के लिए जा रहा है, युद्ध के लिए जा रहा है, ताकि अपने देश और अपने लोगों के आत्मगौरव को बचा सके। तो इसका जो सही उत्तर है वो है चौथा वाला, यानी कि देश प्रेम एवं स्वतंत्रता। छह नंबर प्रश्न देखते हैं, रक्षाबंधन के लिए भाई अपनी बहन को कौन सा उपहार देना चाहता है? ठीक है, तो देखिए यहाँ पर चार विकल्प में पहला है अमूल्य उपहार, आंखों के आंसू, तीसरा है स्वतंत्रता और चौथा है निंद्रा। तो रक्षाबंधन के लिए भाई जो है वो अपनी बहन को मूल रूप से आंखों से आंसू, ठीक है, आंखों के जो आंसू है उसे ही उपहार के रूप में देना चाहता है। इसका जो सही उत्तर है वो दूसरा वाला है। ठीक, लघुत्तरीय प्रश्न को देखते हैं।
पहला लघुत्तरीय प्रश्न, रक्षाबंधन कविता में किसके किस अत्याचार की बात कही जा रही है? उत्तर, रक्षाबंधन कविता में अंग्रेज शासकों के अत्याचार की बात कही जा रही है। अन्यायी शासकों ने लाखों युवतियों को विधवा बना डाला, यानी उनके पतियों की हत्या कर डाली और हमारे देश को उन्होंने क्या कर दिया है? बेसहारा बना दिया। तो यहाँ पर अंग्रेजों के अत्याचार, अंग्रेज शासकों के अत्याचार की बात कही जा रही है। दूसरा प्रश्न देखिए, आश्रयहीन होने पर बहन का माता, माथा ऊंचा कैसे होगा? आश्रयहीन होने पर भी। तो उत्तर देखिए, आश्रयहीन होने पर भी बहन का माथा इसलिए ऊंचा होगा कि उसका भाई जो है वो मातृभूमि की आज़ादी के लिए, यानी अपनी देश की आज़ादी के लिए, देश को जालिमों से आज़ाद कराने के लिए, बचाने के लिए युद्ध पे जा रहा है, आत्म बलिदान कर दिया है, आत्म बलिदान करने को तैयार है। इसीलिए आश्रयहीन होने पर भी, बेसहारा होने पर भी बहन का माता जो, माथा जो है वो गर्व से ऊंचा होगा। तीसरा प्रश्न देखिए, बहन भाई के उपहार को क्या कहती है? उत्तर, भाई के उपहार यानी कि आंसुओं की बूंदों को बहन मणियों की भांति बहुमूल्य कहती है, मणियों के समान बहुमूल्य मानती है, क्योंकि उन मणियों पर संसार न्यौछावर हो जाता है। ठीक है, यानी कि भाई जो है वो उपहार के रूप में आंसुओं की बूंदें देता है, जिसे बहन जो है वो मणियों के समान बहुमूल्य कहती है। चौथे नंबर प्रश्न को देखते हैं, भाई अमर नशे में कब झूमने की कामना करता है? उत्तर देखिए, भाई रण क्षेत्र में यानी कि युद्ध क्षेत्र में आत्म बलिदान करने के लिए प्रस्थान की तैयारी कर रहा है, प्रस्थान यानी जाने की तैयारी कर रहा है। उसी समय भाई उसके पवित्र स्नेह से अमर नशे में झूमने की कामना करता है। बहन के हृदय में जो भाई के लिए अमर प्रेम है, उस नशे में वो झूमने की कामना करता है। ठीक है, अब बोधमूलक प्रश्न देखते हैं। पहला बोधमूलक प्रश्न जो है जो है वो देखिए कि रक्षाबंधन कविता का मूल सार, यानी कि आपको कविता का केंद्रीय भाव जो मूल सार है उसको अपने शब्दों में लिखना है। तो उत्तर देखिए, प्रस्तुत कविता में कवि ने देश के नवयुवकों को गुलामी की जंजीरें तोड़ देने के लिए एवं संघर्ष बलिदान कर देने की प्रेरणा दी है। आज़ादी की लड़ाई में जाने से पूर्व भाई बहन से कह रहा है कि उसे समर में जाना है, यानी कि युद्ध में जाना है, इसलिए वह उसे राखी बांध दे, आशीर्वाद दे कि वह भारत माता के चरणों पर आत्म बलिदान कर सके। ठीक है, यहाँ पर होगा आपका आत्म आत्म बलिदान कर दे। उन हत्यारों ने हमारे देश को तहस नहस कर डाला। आज हमारे पास बहन को उपहार देने के लिए केवल मेरी, यानी कि भाई की आंखों की आंसू है, जिसे वह मणियों के समान बहुमूल्य मानती है, जिसे बहन जो है वो मणियों के समान बहुमूल्य समझती है। भाई प्रस्थान करने के पूर्व बहन के चरणों को छूकर उसके पवित्र स्नेह में झूमना चाहता है, प्रेम से झूमना चाहता है। ठीक है, ये इस कविता का मूल सार है। वास्तव में भाई जो है वो समर पर जा रहा है अपने देश की रक्षा के लिए और वह बहन से आशीष मांग रहा है। छह नंबर प्रश्न को देखते हैं। देखिए, इस कविता के माध्यम से आप कह सकते हैं, आप कैसे कह सकते हैं कि यह स्वतंत्रता के पूर्व लिखी गई थी? जिन पंक्तियों से स्पष्ट होता है, यानी जिन लाइनों से यह बात स्पष्ट होती है कि यह कविता स्वतंत्रता के पूर्व लिखी हुई थी, उन्हें आप बताइए, उन्हें लिखिए। तो देखिए, इस कविता के पढ़ने से यह स्पष्ट हो जाता है कि यह कविता स्वतंत्रता के पूर्व लिखी गई थी और यह बात निम्न पंक्तियों से स्पष्ट हो सकती है। तो देख लो, पहला है, यह पोंछ ले आंसू गुलामी का यह दुख मिटाना होगा। तो इसमें ये जो गुलामी शब्द है यह पूर्ण रूप से संकेतित कर रहा है कि यह स्वतंत्रता के पूर्व की बात बात कही गई है। और दूसरा है, उस हत्यारे ने तेरा माथा। तो ये पंक्ति जो है वो दोनों ही बताती है कि ये जो कविता है स्वतंत्रता के पूर्व लिखी गई है और यह वास्तव में आज़ादी के लिए प्रेरित करती है। ठीक, दो नंबर प्रश्न को देखते हैं। देखिए, भाई बहन को समर में जाने से पूर्व क्या क्या कह रहा है? उत्तर देखिए, भाई समर, समर का अर्थ मैंने आपको पहले ही बताया युद्ध। भाई जो है युद्ध में जाने से पूर्व बहन से राखी बांधने को कहता है, वह उसे अपने समर में जाने की बात कहता है। वह अपनी बहन से गुलामी दूर करने का आशीर्वाद मांगते हुए अपनी आंखों के आंसू को पोंछने को कहता है, क्योंकि हो सकता है वह युद्ध से कभी भी लौट कर ना आए, परंतु फिर भी वह आत्म बलिदान करने के लिए निश्चय ही युद्ध पर जाएगा। ठीक है, छह नंबर प्रश्न देखते हैं। हमारा देश कब और किस प्रकार अनाथ हो गया? उत्तर देखिए, हमारा देश जब पराधीन था, अत्याचारी अंग्रेज यहाँ के शासक थे, उस समय हमारा देश अनाथ हो गया। अन्यायी सरकार ने भारतीयों पर अनेक जुल्म किए, हमारे देश की सारी संपत्ति लूटकर अपने देश लग ले गए और हमारे देश को उन्होंने वीरान बना डाला, खोखला कर डाला, कंगाल बना डाला। तो इस प्रकार हमारा जो देश है वो एक अनाथ देश बन गया। ठीक है, आगे के प्रश्न को देखते हैं। अंगा नंबर प्रश्न क्या है कि निम्न पंक्तियों का भाव स्पष्ट कीजिए। पहली पंक्ति है, अपना शीश कटा जननी की जय का मार्ग बनाना है। तो ये हमारी पंक्ति है और इस पंक्ति का हमें भाव स्पष्ट करना है, यानी कि व्याख्या करनी है। तो देखिए, इस पंक्ति में कवि का कथन है कि अन्यायी शासकों की प्यास बुझाने के लिए देश के लाखों वीर नवयुवक रण क्षेत्र के लिए प्रस्थान कर रहे हैं। अर्थात अपने को न्यौछावर करने के लिए, भारत को स्वाधीन बनाने के लिए जा रहे हैं। ठीक है, तो उन्हें विजय का मार्ग अवश्य ही बनाना होगा। ठीक है, आगे की पंक्ति देखते हैं। दूसरा इसमें ही है, बहन पोछ ले अश्रु गुलामी का यदि दुख मिटाना है। बहन पोछ ले अश्रु गुलामी का यदि दुख मिटाना है। इस पंक्ति की व्याख्या करनी है। देखिए, भाई बहन से कह रहा है कि वह उसके आंसू पोंछ कर उसे निर्द्वंद बना दे। निर्द्वंद बना दे मतलब कि उसके मन में किसी भी प्रकार का द्वंद ना हो, किसी भी प्रकार का दुख ना हो, जिससे वह निश्चिंत होकर रण क्षेत्र में अपनी वीरता से देश को स्वाधीन बना सके। शासकों को परास्त कर कर ही पराधीनता के दुख से देश को छुटकारा दिलाया जा सकता है, इसलिए बहन जो है वो अपने अश्रु पोंछ ले। ठीक, तीसरा वाला देखते हैं। उठो बंधुओं विजय वधु को वरो तभी निंद्रा लेना। उठो बंधुओं विजय वधु को, वधु यानी बहू को वरो अपना लो तभी निंद्रा यानी नींद लेना। उत्तर देखिए, कवि भारतीय वीर युवकों को प्रेरणा दे रहा है कि वे उठे, शक्तिशाली बनकर विजय प्राप्त करें, विजय रूपी दुल्हन का वरण करें। विजय हासिल कर लेने के बाद ही सुख की नींद सोए और जब तक विजय ना मिल जाए तब तक वे आराम से कोसों दूर रहें। ठीक है, आइए अब इस पाठ से संबंधित भाषा बोध को देखते हैं। तो आ, सबसे पहले जो है वो है वाक्य प्रयोग करना। इन शब्दों का, ये जो शब्द दिए गए हैं इनका हमें वाक्य प्रयोग करना है। तो पहला शब्द देखिए, पहला शब्द है भीषण। तो भीषण का वाक्य प्रयोग क्या लिख सकते हैं? लिख सकते हैं कुछ भी कि भीषण युद्ध चल रहा है, या फिर अंग्रेजों ने भारतीयों पर भीषण अत्याचार किया है। आप कुछ भी लिख सकते हैं जो थोड़ा उचित और उपयुक्त हो, ऐसा आप कुछ भी लिख सकते हैं। अंग्रेजों ने भारतीयों पर भीषण अत्याचार किया था। ठीक है, भूतकाल में यह वाक्य बना हमारा। उसके बाद दूसरी पंक्ति जो है वो है क्रूर। ठीक है, इसका क्या लिख सकते हैं? क्रूर शासकों ने भारतीयों पर जुल्म ढाया। ठीक है, क्रूर शासकों ने शासकों ने भारतीयों पर जुल्म ढाया। ठीक है, एक्चुअली ढा, हाँ ठीक है, ढाया। अब इसके बाद तीसरा देखिए, चकनाचूर। यहाँ पर ये खड़ी पाई दे दीजिए। तीसरा शब्द है चकनाचूर। ठीक है, नौकरी ना मिलने पर युवकों के सपने चकनाचूर हो गए, चकनाचूर हो गए। ठीक है, तीसरा है बिमल। ठीक है, तो बिमल लिख सकते हैं। बिमल यानी आप शुद्ध भी कह सकते हो। ठीक है, तो भारत माता का आंचल बिमल है। भारत माता का आंचल विमल है। ठीक है, और इसी तरीके से तीसरा हमारा आखिरी का जो शब्द है वो आंचल। तो आप क्या लिख सकते हैं? वह आंचल फैलाकर फैलाकर दया की भीख दया की भीख मांग रही थी, मांग सही। ठीक है, तो ये आपका हो गया वाक्य प्रयोग। वाक्य अपने हिसाब से भी आप प्रयोग कर सकते हैं, जरूरी नहीं कि इन्हीं वाक्यों को लिखें। ठीक है, इसके बाद देखिए ख नंबर, निम्नलिखित शब्दों के अर्थों में अंतर बताइए। यहाँ पर दो शब्द दिए गए हैं जिनके अर्थ आपस में मिलते जुलते हैं, परंतु इनमें एक बहुत सूक्ष्म अंतर है, तो उन अंतरों को हमें समझाना है। तो देखिए, पहला शब्द है स्नेह और दूसरा शब्द है प्यार। सामान्य तौर पर स्नेह और प्यार का अर्थ दोनों ही होता है, लेकिन इनके प्रयोग के तौर पर ये थोड़े-थोड़े अलग होते हैं। देखिए, जब हम स्नेह की बात करते हैं, ठीक है, जब हम कहते हैं स्नेह, तो इसका प्रयोग हम किसके लिए करते हैं? छोटे बच्चों के लिए, छोटे बच्चों के लिए। ठीक है, और जब हम प्यार की बात कर रहे हैं, प्यार की बात करते हैं, तो प्यार हम करते हैं किससे? प्रेम हम लोगों से करते हैं, प्यार हम बड़े लोगों से करते हैं, छोटे से भी कर सकते हैं, परंतु साधारणतः प्यार शब्द का प्रयोग लोगों के लिए होता है। प्यार लोगों से होता है। यहाँ पर शब्दों के प्रयोग के अंतर को समझने का प्रयास करें। ठीक है, अमूल्य और बहुमूल्य का भी वैसा ही है, अर्थ आपस में मिलता जुलता है, परंतु वास्तव में इनका प्रयोग अलग तरीके से होता है। तो देखिए, अमूल्य शब्द का अर्थ होता है आपका प्रयोग जो होता है वो अमूल्य शब्द का प्रयोग होता है बेहद कीमती के लिए। ठीक है, अमूल्य का प्रयोग होता है, यहाँ पे मैं लिख दे रही हूँ, आप समझ पाएंगे। अमूल्य का प्रयोग होता है बेहद बेहद कीमती, यानी कि जैसे कोहिनूर हीला हीरा अमूल्य है, कोहिनूर हीरा अमूल्य है। इसी तरीके से अगर हम बहुमूल्य की बात करें तो बहुमूल्य का प्रयोग होता है कीमती के लिए। ठीक है, केवल कीमती के लिए, बेहद कीमती और कीमती में अंतर होता है। ठीक है, तो बहुमूल्य का प्रयोग होता है कीमती के लिए। तो हम क्या कह सकते हैं कि किसी संपदा या वस्तु के लिए इसका प्रयोग होता है। बेहद बहुमूल्य का प्रयोग किसी संपदा या फिर वस्तु के लिए होता है।
जैसे कि यह कपड़ा बहुमूल्य है, यह कपड़ा बहुमूल्य है, ठीक है। अब इसी तरीके से ऊंचा और ऊंचाई को समझने का प्रयास करते हैं। ऊंचा का अर्थ होता है, ऊंचा जो होता है वो वास्तव में उसका प्रयोग जो होता है वो किसी व्यक्ति, विशेष संस्था या राज्य अर्जित ख्याति के लिए पद बताने के लिए होता है। ऊंचा का प्रयोग जो होता है विशेषकर पद बता बताने के लिए होता है, ठीक है। तो देखिए हम इसको लिख लेते हैं, ऊंचा यानी कि उन्नत, ऊपर उठा हुआ, उन्नत यानी कि ऊपर उठा हुआ। और इसी तरीके से यदि हम ऊंचाई की बात करें तो ऊंचाई का प्रयोग जो होता है उठान या श्रेष्ठता के अर्थ में होता है, उठान या श्रेष्ठता। तो ऊंचाई का जो प्रयोग होता है वो किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के स्थिति को दर्शाने के लिए किया जाता है। आप यहाँ पर ये जो मैंने दो अर्थ लिखा है आप ये लिख सकते हैं, ये ठीक रहेगा। इसी तरीके से डाल और ढाल तो आपको पता ही है, सरल है। डाल जो होता है वो पेड़ की शाखाओं को कहते हैं, ठीक है। डाल जो है वो पेड़ की शाखा, और ढाल जो है वो तो हम लोग, एक मिनट, ढाल मैं यहाँ लिख देती हूँ। ढाल जो है, ढाल वो हम लोग तलवार की आघात को, तलवार की ढाल जैसे बोलते हैं, आघात को रोकने का एक साधन, ठीक है। आघात को रोकने का एक साधन, ठीक है। तो यहाँ पर हमने शब्दों के अर्थों को जान लिया। अब आगे देखते हैं ग नंबर, अमूल्य। ये जो शब्द दिया गया है अमूल्य, ठीक, अमूल्य, अमूल्य में अ उपसर्ग है और उपहार में उप उपसर्ग की तरह प्रयोग हुआ है। तो अ, यहाँ पर दो शब्द है, पहला है अमूल्य और दूसरा शब्द है उपहार। तो अमूल्य में अ उपसर्ग और उपहार में उप उपसर्ग की तरह प्रयोग हुआ है। तो अ और उपसर्ग, अ और उप, ये जो दोनों उपसर्ग हैं इनके योग से मिले तीन तीन शब्द बताइए, ठीक है। तो इस पाठ में ही हमें मिल जाएंगे। जैसे कि पहले अ उपसर्ग से बताती हूँ। अ से।
अनाथ, एक सेकंड फिर से लिखती हूँ, अनाथ। इसके अलावा अमूल्य, अमूल्य तो चलिए हो चुका है, अ, अचल, इसके अलावा लिख सकते हैं अमर, और भी लिख सकते हैं जैसे अधर्म, ठीक है। अब इसी तरीके से उप उपसर्ग से बताना है हमें, बने हुए तीन शब्द उप से बना सकते हैं, उपकार, इसके अलावा उपवन, इसके अलावा हम बना सकते हैं उपनिवेश, क्योंकि अंग्रेजों के शासन को उपनिवेश शासन, उपनिवेशी शासन भी कहा जाता था, तो हम वो भी कह सकते हैं उपनिवेश, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों ने तीन तीन शब्द बता दिया है अ और उप उपसर्ग से। अब इसके बाद आगे वाला देखिए, कह रहा है भिखारिन शब्द में इन, ठीक है, ये जो भिखारिन शब्द है इसमें इन, और स्वर्गीय शब्द में ईय, और आश्रयहीन में हीन प्रत्ययों की भांति प्रयुक्त हुए हैं, ठीक है। यानी कि इन प्रत्यय, ईय प्रत्यय और हीन, ये हैं प्रत्यय। अब हमें क्या करना है, ईय, हीन, ये जो इन, इन, ईय और हीन, इन तीनों प्रत्यय के योग से बने तीन शब्द बताते हैं। सबसे पहले इन प्रत्यय, इन प्रत्यय से देखिए, इनसे हम क्या बना सकते हैं, इनसे हमारा पहला शब्द बन सकता है भाल, भिखारिन तो हो चुका है, आप कर सकते हैं मालकिन, इसके अलावा नातिन और पड़ोसिन, जिसमें भी इन प्रत्यय आए वो। इसी तरीके से य प्रत्यय से देखिए, य प्रत्यय से क्या शब्द बन सकता है, नारकीय या फिर दयनीय कर लीजिए, ज्यादा बेहतर रहेगा, दयनीय, दयनीय हो गया। इसके अलावा स्वर्गीय हो सकता है, स्वर्गीय, भारतीय, ठीक है, और भी शब्द हो सकते हैं। यहाँ पर हमारा य प्रत्यय भी हो गया और अब हमारा आखिरी का प्रत्यय हीन, ठीक है, हीन से क्या बना सकते हैं, आश्रयहीन तो हो ही चुका है, शक्तिहीन, इसके अलावा विचारहीन, इसके अलावा जलहीन या फिर ज्ञानहीन, ये आपके तीन तीन शब्द बन गए हैं। ईय, इन और हीन, ये जो तीनों प्रत्यय हैं, इन तीनों प्रत्यय से तीन तीन शब्द हमने बना डाला, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हम देख रहे हैं कि इस पाठ के जो भाषा बोध है वो भी समाप्त हो चुका है और वास्तव में ये पाठ के जो प्रश्न उत्तर हैं वो भी समाप्त हो चुके हैं। हाँ, एक बात अवश्य आप लोग मुझे बताइएगा कमेंट करके कि क्या आप लोगों को इस पाठ की व्याख्या भी चाहिए? यदि आप लोगों को इस पाठ की व्याख्या भी चाहिए तो प्लीज़ आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं ताकि मैं बनाऊं। और यदि केवल आपको इसी पाठ का प्रश्न उत्तर चाहिए तो फिर ठीक है, वो हमारा पूरा हो चुका है। तो आशा है कि यह वीडियो आप लोगों के लिए उपयोगी होगी और अगर यह आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।